Hello friends, welcome back to the channel. So हमने Numerical Method में Bisection Method का कंसेप्ट समझ लिया था और उसके बेस पे मैंने आपको एग्जांपल समझाए थे। आई होप कि आपने एक्सरसाइज ट्राई कर ली होगी। बट अभी हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज के कोई भी एक क्वेश्चन खुद से सॉल्व करके देखेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि आपके क्वेश्चन सॉल्व कैसे करने हैं। और अगर आपने सॉल्व कर भी लिए हैं तो जो भी कोई आपका डाउट रह गया है तो वो भी अब क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको कैलकुलेटर की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब आप कैलकुलेटर की हेल्प ले सकते हो अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है तो। मैं ये नहीं कह रही कि आप कैलकुलेटर से ही करो, बट मैं ये कह रही हूँ कि अगर आपको कैलकुलेटर की ज़रूरत पड़ रही है तो आप ले सकते हो, आप पेपर में भी इवन यूज़ कर सकते हो कैलकुलेटर, क्योंकि इसकी कैलकुलेशन जो है वो लेंदी है। ठीक है, तो करते हैं स्टार्ट। हम इसका सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। X square minus thirty seven is equals to zero. सबसे पहले तो हम इसको फंक्शन कंसिडर करेंगे एक्स का, it means f x is equals to x square minus thirty seven. ठीक है, हमारा सबसे पहले काम ये होता है कि हमें इंटरवल्स निकालने होते हैं कि हमारा रूट किन इंटरवल्स के बीच में लाई करेगा। तो सबसे पहले हम एक्स को क्या पुट करके देखते हैं, ज़ीरो पुट करके देखते हैं। तो ज़ीरो का स्क्वायर माइनस थर्टी सेवन, हमें दिख रहा है कि ये क्या आएगा, माइनस थर्टी सेवन आएगा, इट मीन्स नेगेटिव वैल्यू आएगी ये। उसके बाद मैंने एफ में एक्स को वन पुट किया तो क्या बनेगा, वन का square minus thirty seven, one minus thirty seven means minus thirty six. तो ये कैसी वैल्यू आ रही है, नेगेटिव वैल्यू आ रही है। फिर मैंने एफ में एक्स को टू पुट किया तो क्या बनेगा, टू का square minus thirty seven means four minus thirty seven, it means minus thirty three, again it is a negative value. जब तक थर्टी सेवन से बड़ी वैल्यू नहीं आएगी तब तक ये रूट नेगेटिव ही रहेगा। तो हम देखते हैं कि कब तक ऐसा होएगा। थ्री का square minus thirty seven is equals to nine minus thirty seven twenty eight, वो भी माइनस का, so it is negative value. F O four, four square minus thirty seven, sixteen minus thirty seven, it means it is, uh, one और two minus negative, this is also negative value. ठीक है, फिर हमने एफ में एक्स को फाइव पुट किया तो फाइव का square minus thirty seven is equals to twenty five minus thirty seven, it means it is minus of twelve, again negative. Then F के अंदर हमने एक्स को सिक्स पुट किया तो सिक्स का स्क्वायर माइनस थर्टी सिक्स, अब हमने देखा कि यहाँ पे थर्टी सिक्स आ गया है, इट मीन्स जो नेक्स्ट वैल्यू होगी वो क्या आ जाएगी, हमारी पॉजिटिव आ जाएगी। तो जब हमने एक्स को सेवन पुट किया तो सेवन का square minus thirty seven, forty nine minus thirty seven, it means it is twelve. So this is positive value. तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, ये हमारी पॉजिटिव वैल्यू है और इससे लास्ट वैल्यू नेगेटिव कौन सी है, सिक्स। इसका मतलब जो हमारा रूट है वो कहाँ लाई करेगा, root lie between six and seven, six और सेवन के बीच में रूट लाई करेगा। ठीक है, तो हमारी जो फर्स्ट इटरेशन होगी वो क्या होगी, कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया था ना, इन दोनों रूट को ऐड करो, डिवाइडेड बाई टू करो, तो six plus seven divided by two, thirteen divided by two which is equals to two six are twelve point five. ये वैल्यू आ गई हमारे पास। ये क्या है हमारे पास, रूट है। क्या है, रूट। अब हम इस रूट की वैल्यू फंक्शन में पुट करके देखेंगे कि वो ये वाला रूट फंक्शन के अंदर पुट करने के बाद हमें नेगेटिव वैल्यू दे रहा है या पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है। जैसे कि हमने यहाँ पे किया, सेम एज it is हम यहाँ पे करेंगे। तो फंक्शन के अंदर मैं क्या पुट करूँगी, एक्स की जगह सिक्स पॉइंट फाइव पुट करूँगी। तो जब मैं इसको क्या पुट करूँगी, सिक्स पॉइंट फाइव का whole square minus thirty seven. अब मैं कैलकुलेटर का यूज़ करूँगी। देखिए जब हम सिक्स पॉइंट फाइव की मल्टीप्लिकेशन करते हैं दो बार तो हमारे पास आता है फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव। जब मैं forty two point two five में से माइनस करती हूँ थर्टी सेवन को तो मेरे पास आता है फाइव पॉइंट टू फाइव। तो फाइव पॉइंट टू फाइव कैसा है, पॉजिटिव है ना, पॉजिटिव है। तो इसका मतलब सिक्स पॉइंट फाइव ने हमें एक पॉजिटिव वैल्यू दी, इसका मतलब ये रूट कैसा है, पॉजिटिव। अब देखो एक गलती मत करना, इस वाली वैल्यू को लेके आगे की आगे का पार्ट सॉल्व मत कर देना, ये गलती हो सकती है। आपको रूट देखना है, आपको इसको भूल जाना है। अब अब ये रूट हमारे पास पॉजिटिव रूट आ गया, तो अब ये देखो कि पॉजिटिव के साथ कौन सा लोगे, पॉजिटिव तो नहीं लोगे ना, नेगेटिव लोगे। तो अब इस पॉजिटिव के साथ नेगेटिव रूट आपने लेना है, तो ऊपर चलो, ऊपर यहाँ पे देखो ये ये लास्ट रूट हमारे पास ये था, ये कैसा था, पॉजिटिव था, तो पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव तो नहीं ले सकते, तो पॉजिटिव के साथ क्या लोगे, नेगेटिव, क्या लोगे, नेगेटिव लोगे ना। तो यहाँ पे अब जो आपका नेक्स्ट हो जाएगा, ये देखो ये एक पॉजिटिव रूट है, ये एक नेगेटिव रूट है, तो जैसे सेकंड इटरेशन हो जाएगी, यानी कि जो सेकंड आपका अप्रोक्सीमेशन आएगा रूट का, वो क्या आएगा, वो ये आएगा कि जो रूट है वो मस्ट लाई, सेकंड जो स्टेप है मस्ट लाई बिटवीन, किसके बीच में लाई करेंगे अब रूट, अब रूट लाई करेंगे सिक्स नेगेटिव वैल्यू है, सिक्स पॉइंट फाइव एक पॉजिटिव वैल्यू है, सिक्स एंड सिक्स पॉइंट फाइव के बीच में। क्लियर है? तो six plus six point five करेंगे, डिवाइडेड बाई टू करेंगे, तो हमारे पास आ जाता है यहाँ से, जब हम सिक्स के अंदर ऐड करते हैं सिक्स पॉइंट फाइव को तो हमारे पास आ जाता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, और जब हम इसको डिवाइड करते हैं टू से तो हमारे पास आ जाता है सिक्स पॉइंट टू फाइव। ठीक है, अब देखो अब फंक्शन के अंदर जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ क्या पुट करेंगे सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो क्या बन जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर माइनस थर्टी सेवन। ठीक है, अब हम कैलकुलेटर की हेल्प से फिर देखते हैं कि सिक्स पॉइंट टू फाइव की मल्टीप्लिकेशन जब हम करते हैं टू टाइम्स तो आता है हमारे पास thirty nine point zero six two five minus thirty seven. ये कैलकुलेटर मैं यहाँ रख रही हूँ ना, तो उसकी जो ब्राइटनेस है उसकी वजह से वीडियो की जो क्वालिटी है वो डिक्रीज़ हो जाए, इस वजह से मैं ये कैलकुलेटर साइड में रख रही हूँ। ठीक है, मैं कैलकुलेशन इसमें कर रही हूँ बट वो फिर आपको ना वीडियो क्लियर नहीं दिखेगी, इसलिए मैं साइड में रख रही हूँ इसको। ओके, ये आ रहा है। उसके बाद जब मैंने इसको thirty nine point zero six two five को सब इसमें से सब्ट्रैक्ट किया थर्टी सेवन तो मेरे पास जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है two point zero six two five. अब ये वाली वैल्यू कैसी आ रही है? पॉजिटिव। ये वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब ये रूट कैसा है? ये रूट कैसा है? पॉजिटिव। ये रूट कैसा है? पॉजिटिव। अब इस पॉजिटिव रूट के साथ आपको कौन सा लेना है? नेगेटिव। तो ऊपर चलो, ऊपर रूट कौन सा था? Six point five. Six point five कैसा रूट था? पॉजिटिव। तो ये तो नहीं ले सकते। फिर हम ऊपर गए, हम सेवन पे गए, सेवन भी क्या था? एक पॉजिटिव रूट था, तो हम इसको भी कंसिडर नहीं करेंगे। फिर हम क्या आए? सिक्स पे आए, तो सिक्स कैसा था? एक नेगेटिव रूट था। तो हमारे पास जो रूट होंगे वो क्या होंगे? सिक्स और सिक्स पॉइंट टू फाइव। तो हमारा जो थर्ड स्टेप बन जाएगा वो क्या बन जाएगा कि जो रूट है, root lie between six and six point two five. ठीक है, अब देखो जब मैंने सिक्स के अंदर ऐड किया सिक्स पॉइंट टू फाइव को तो मेरे पास आया twelve point two five, twelve point two five. और जब हम इसको डिवाइड करते हैं टू से तो हमारे पास आ जाता है six point six point one two five, six point one two five. ठीक है, अब फंक्शन के अंदर क्या करेंगे, एक्स की जगह six point one two five को पुट करेंगे ना, तो देखो फंक्शन के अंदर जब six point one two five को पुट करेंगे, it mean six point one two five का जब हम स्क्वायर करेंगे और फिर उसमें से क्या ऐड सब्सट्रैक्ट करेंगे थर्टी सेवन, तो हमारे पास six point one two five की multiplication six point one two five से करने के बाद आ रहा है thirty seven point five one five. और thirty seven point five one five में से जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं थर्टी सेवन को तो हमारे पास आता है zero point five one five which is positive. इसका पॉजिटिव होने का मतलब क्या है कि जो six point one two five root है, ये जो रूट है ये कैसा है? पॉजिटिव। तो इस पॉजिटिव के साथ वैल्यू कैसी लेनी है? नेगेटिव। तो नेगेटिव वैल्यू का मतलब क्या है कि ऊपर चलो ये कैसा है? पॉजिटिव, फिर ऊपर चलो ये कैसा है? पॉजिटिव, ये कैसा है? पॉजिटिव, ये कैसा है? पॉजिटिव। तो नेगेटिव रूट कौन सा है? नेगेटिव रूट है सिर्फ सिक्स। तो अब जो वैल्यू आएगी वो किसके बीच में आएगी? सिक्स और six point one two five के बीच में। ठीक है, तो अब जो हमारे पास फोर्थ हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? Six and six point one two five. तो सिक्स प्लस जब six point one two five divided by two करोगे तो ये आएगा twelve point one two five, twelve point one two five. और इसको जब आप टू से डिवाइड करते हो तो आपके पास आ जाता है six point zero six two five. ठीक है, six point zero six two five. अब देखिए जब फंक्शन के अंदर six point zero six two five को रखते हो तो six point zero six two five का स्क्वायर करोगे, six point zero six two five का स्क्वायर और माइनस थर्टी सेवन करोगे तो आपके पास आएगा आपके पास आ रहा है thirty six point seven five three minus thirty seven, thirty six point seven five three minus thirty seven और सब्ट्रैक्ट करने के बाद आ रही है value minus zero point two four seven, ठीक है। देखिए इतना हो गया हमारे पास। अब ये कैसा आ रहा है, ये नेगेटिव आ रहा है। अब देखो जो आपके रूट्स हैं वो आपको कहाँ तक निकालने हैं, क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो क्वेश्चन में आपको निकालने हैं थ्री डेसिमल प्लेसेस तक निकालने हैं। तो यहाँ तक जो हमारा रूट था वो टू डेसिमल प्लेसेस तक था। अब जो हमारे पास ये रूट आया ये कितने डेसिमल प्लेसेस तक आया, six point one two five, it means two decimal places तक आया है। अब जो ये रूट आया ये कितने तक आया है, six point zero six two five तक आया है, ठीक है। अब हम एक रूट और ही निकालेंगे, उसके बाद हम ज़्यादा नहीं निकालेंगे, फिर हम इसको यहीं पे अप्रोक्सीमेटली आंसर निकाल देंगे बस, ठीक है। अब देखो ये नेगेटिव आया, इसका मतलब ये कैसा है, नेगेटिव है। अब नेगेटिव है तो इसके साथ पॉजिटिव लेना पड़ेगा। पॉजिटिव कौन सा था, ये, यानी कि लास्ट जो आपके पास था वो कौन सा था, ये नेगेटिव था, ये पॉजिटिव था। तो इसके साथ क्या है, six point one two five and six point zero six two five ये है, ठीक है। तो six point one two five plus six point zero six two five और इसको आप डिवाइड करते हैं टू से, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो मैं कैलकुलेट करती हूँ just a minute. Six point one two five plus six point six point zero six two five, जब आप इनको ऐड करते हो तो आता है twelve point one eight seven five divided by two, twelve point one eight seven five divided by two. तो वैल्यू आ रही है अब आपके पास six point zero nine three seven five, ठीक है। अब ये वैल्यू आ रही है। अब फंक्शन के अंदर जब आप इस वैल्यू को पुट करेंगे तो देखो फंक्शन के अंदर सिक्स पॉइंट ज़ीरो नाइन, वैसे तो हमें पुट करने की भी नीड नहीं क्योंकि हम इसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है वो ख़त्म ही हो जाता है, बट फिर भी हम इसको एक बार पुट कर ही लेते हैं। तो जब मैं six point zero nine three seven five की मल्टीप्लिकेशन कर रही हूँ six point zero nine three seven five के साथ, तो वैल्यू आ रही है thirty seven point one three three minus जब हम इसमें से करेंगे thirty seven point one three three में से और एक और थ्री माइनस करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ रही है zero point one three three, ठीक है। तो अब देखो अब हमारे पास जी रूट था ये क्या था, six point five, six point two five, six point one two five, six point zero six two five और अब क्या आया है six point zero nine three seven five. अब हमारे पास ये जो लास्ट में देखो ये ज़ीरो से ज़ीरो मैच हो रहे हैं ना, तो हमारे पास रूट मैच होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसके बाद हम इसको ज़्यादा सॉल्व नहीं करेंगे, हमारा जो रूट होगा ना हम यही कह देंगे कि अभी हमारा क्या है आंसर है, आपके बुक के अकॉर्डिंग आंसर है six point zero eight three, और हमारा जो आंसर आया वो क्या है? Zero six point zero nine three, यही है ना, zero six point zero nine three, क्योंकि उन्होंने कहा है कि आपको थ्री डेसिमल प्लेसेस तक आंसर निकालना है, तो हम इसके डेसिमल के बाद थ्री ही पॉइंट्स को कंसिडर करेंगे। तो ये हमारा फाइनल आंसर आ गया कि ये हमारा क्या है, फाइनल पॉजिटिव रूट है। ठीक है, आंसर दे के घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आपका आंसर डिटो मैच नहीं हो रहा, डिटो मैच नहीं होगा, अप्रोक्सीमेशन में आपका आंसर आएगा। आप लिखोगे ऐसे कि अप्रोक्सीमेशन। ठीक है, अब समझ में आया आपको ये क्वेश्चन हमें करने कैसे है। एक बात ध्यान रखना कि इन वैल्यू को मत ले लेना गलती से, आपको रूट को लेना है रूट के साथ। इन वैल्यू को तो सिर्फ आपने ये देखने के लिए यूज़ करना है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, और इसका कुछ काम नहीं है। ठीक है, समझ में आ गया आपको। और अब आप आगे भी करोगे ना तो देखो अब यहाँ पे हमारा जीरो मैच हो रहा है, अब हो सकता है कि जो नेक्स्ट आए ना उसमें नाइन भी आ जाए, तो आपके पास जीरो और नाइन मैच हो जाएंगे, और फिर हो सकता है कि थ्री आगे थ्री भी मैच हो जाए, तो मतलब अब आंसर मैच होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस वजह से हमने अपने आंसर को यहीं पे स्टॉप कर दिया। उन्होंने थ्री डेसिमल प्लेसेस तक बोला था, हमने थ्री डेसिमल प्लेसेस तक तीन रूट्स निकाल दिए, तो तीन रूट्स में हमने सबसे लास्ट वाले आंसर को हमारा आंसर कंसीडर कर लिया। ठीक है, ठीक है, क्लियर है, क्योंकि यहाँ तक तो हमारा कोई रूट मैच भी नहीं हो रहा था ना, कोई भी डिजिट मैच नहीं हो रही थी। यहाँ पे आने के बाद हमारी एक डिजिट मैच होने लगी, तो हमने अपने आंसर को यहीं पे स्टॉप कर दिया। ये सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं। हाँ, बस ये है कि हर किसी क्वेश्चन में, इसमें जैसे हमारे पास फाइव नंबर ऑफ स्टेप्स को हमें करना पड़ा, हो सकता है कि किसी में सिक्स करने पड़े या सेवन करने पड़े, या फिर हो सकता है कि फाइव से कम ही आपका आंसर आ जाए। तो आपको बस ध्यान से करने हैं क्वेश्चन और कुछ भी नहीं है। आपने देखा कि कैलकुलेशन हमारी कैलकुलेटर से हो ही जाएगी। क्लियर है, समझ में आ गया। I hope कि आपको Bisection Method अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कर देना। So see you guys in the next video. Till then bye bye, take care, keep watching, keep studying.